Hello everyone, welcome back to our channel Kashmir Food Fusion. Click on the subscribe button here to subscribe to our channel and press the bell icon button to remain updated.
हम आपको सिखाएंगे आप घर पे basrakh कैसे बना सकते हैं। basrakh कश्मीर के स्वीट डिशेस की शान है और सबको बहुत पसंद है ये। ये बहुत ही ज़्यादा लजीज बनता है और कश्मीर में ये स्पेशल ओकेजन्स पे अपनी फैमिलीज़ में भेजा जाता है as a token of gift. ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और यूजुअली ये बेकर्स अपनी रेसिपी जो होती है उनकी वो शेयर नहीं करते क्योंकि ये उनका आर्ट होता है और हम रिस्पेक्ट करते हैं उसको। लेकिन काफ़ी परसिस्टेंस के बाद हमने ये रेसिपी आप लोगों के लिए स्पेशली हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक लाई है एक बेकर से मांग के। आप ये रेसिपी ज़रूर एंड तक देखिएगा। आप देख सकते हैं ये बहुत टेस्टी बना है, ये बिल्कुल सॉफ्ट है जिसे मेल्ट इन द माउथ हो जाता है। और हम आपके लिए, सिर्फ आपके लिए ये रेसिपी कश्मीरी में भी अपलोड करेंगे instagram और इंशाल्लाह Facebook पे भी। तो आप हमारे Facebook और Instagram page Kashmir Food Fusion को ज़रूर फॉलो करें। वहाँ पे एक दो दिन के बाद हम आपको ये कश्मीरी में भी अपडेट देंगे इस रेसिपी का। और आप हमें पिक्चर फीडबैक सेंड कीजिएगा ये रेसिपी बनाकर। तो INGREDIENTS हमने लिया है all purpose flour या MAIDA 500 ग्राम, तीन मेजरिंग cups. बाकी सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में INGREDIENTS लिख कर हैं, अगर कोई कंफ्यूजन है आपको आप देख सकते हैं। फिर हमने लिया है शुगर, चीनी 500 ग्राम या दो cups. उसके बाद हमने लिया है पाउडर शुगर, ये नॉर्मल शुगर को पाउडर किया है। ये 50 ग्राम्स है या तीन टेबल स्पून, यही वाले टेबल स्पून जो मेजरिंग cups वाले होते हैं, इसके हमने थ्री टेबल स्पून या 50 ग्राम लिया है। उसके बाद लिया है देसी घी हमने, हमने लिया है 125 ग्राम्स या हाफ़ कप, यही कप में हाफ़ कप लिया है। ये देखिए ये कप, ये हाफ़ कप है, मेजरिंग cups का ये हाफ़ कप है, यही वाला हमने लिया है। मेजरमेंट्स आप एक्यूरेट रखेंगे तो इंशाल्लाह रेसिपी अच्छी बनेगी। फिर हमने ल्यूक वार्म वाटर लिया है एक कप, उसमें रोज़ या केवड़ा एसेंस डाला है। ल्यूक वार्म मीन्स थोड़ा सा गर्म। ड्राई फ्रूट्स अपनी चॉइस के आप ले सकते हैं जो इसके ऊपर कोट करने हैं। अब शेप के लिए हम लोग या तो ये बोल ले सकते हैं हल्की सी, ताकि इसमें पीछे से हम इसको स्टिक करें और बना दें अच्छे से ये, लेकिन इससे बड़ा बन जाएगा, ठीक ठाक बड़ा बन जाएगा। अगर आप चाहते हैं आप ये यूज़ कर सकते हैं। जो बेकर्स हैं उनके पास मोल्ड्स होते हैं और आपके पास ये घर में तो होता ही होगा ये वुडन पेसल या जिसको कश्मीरी में छोट कहते हैं, इस पर भी आप बना सकते हैं अगर आपके पास कोई भी चीज़ अवेलेबल ना हो। लेकिन हम ये मोर्टल एंड पेसल का पेसल ले रहे हैं छोटा वाला, हम इसी से बना रहे हैं। इसको हम क्लीन रैप से करेंगे कवर और फिर बना देंगे।
तो सबसे पहले हमें जो ये MAIDA है इसको नीड करना है, इसका डो बनाना है। तो हमने MAIDA लिया है सारा एक मिक्सिंग बोल में और इसमें हम घी डालेंगे। इसमें हम पानी से ज़्यादा नीड नहीं करते हैं, इसमें घी से ही इसको आटा बनाते हैं ताकि ग्लूटेन जो है वो रिलीज़ ना हो। अगर इसमें ग्लूटेन रिलीज़ होगा तो ये जब फ्राई करेंगे तो ये क्रिस्पी नहीं बनेगा, उसमें खिंचाव सा आ जाता है रिलीज़ होने के बाद ग्लूटेन से, वो ऐड नहीं करना, इसलिए पानी हम घी से इसको ज़्यादा नीड करेंगे। अब जाएगा इसमें शुगर जो हमने पाउडर किया था, ये तीन टेबल स्पून हमने इसमें डाल दिया है। और सारा घी ऐड करेंगे आप, जो ये हमने हाफ कप दिखाया था आपको, ये सारा ऐड करेंगे और अच्छे से इसका डो बनाएंगे। पहले ज़माने में हमने जिस बेकर से पूछा उन्होंने बताया कि ये एनिमल फैट चर्बी यूज़ होती थी बनाने के लिए, लेकिन आजकल अब घी यूज़ होता है या तो ने बोला बटर भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए तब तक आपको इसको नीड करना है जब तक ना ये इस स्टेज पे आए, एक बॉल जैसी फॉर्मेशन जैसी होने लगे इसकी, तब तक आपको इसको पानी के बगैर नीड करना है। ये देखिए इसके बाद हम इसमें आप ल्यूक वार्म वाटर ऐड करेंगे। ल्यूक वार्म इसको कश्मीरी में सॉक बोल कहते हैं, वो ऐड करेंगे आप। और ये एक कप जाएगा सारा, लेकिन हल्का हल्का करके आप ऐड कीजिएगा। ज़्यादा पानी हमें हमें बिल्कुल भी सॉफ्ट आटा नहीं चाहिए। मैं आपको दिखा दूंगी कि ये कैसा होना चाहिए, इसकी कंसिस्टेंसी। अगर ये सॉफ्ट होगा तो जैसा कि मैं बोल चुकी हूँ ग्लूटेन रिलीज़ होगा इसमें और ये फिर अच्छा नहीं बनेगा। और हम इसमें शुगर जो ऐड करते हैं और घी ऐड करते हैं उससे ग्लूटेन रिलीज़ होना स्टॉप हो जाता है। नमक अगर हम ऐड करते हैं यूजुअली किसी चीज़ में तो उससे जल्दी रिलीज़ होता है ग्लूटेन, और शुगर और घी से वो स्टॉप होता है, तो इसीलिए इसमें शुगर और घी जाता है। ये देखिए ये बिल्कुल भी सॉफ्ट और प्रॉपरली नीडेड नहीं है, ऐसे ही आपको रखना है, इतना ही नीड करना है। आप इसको कवर करके रखेंगे आप तकरीबन 10 से 15 मिनट तक। तो जैसा कि मैं बोल चुकी हूँ इसको ज़्यादा नीड नहीं करेंगे आप और पानी भी इतना ही ऐड डाल करेंगे। 15 मिनट के बाद हम इसको ओपन करेंगे और अब आपको जितने बड़े आपको ये चाहिए basrakh उतना आप लेंगे, पिंच आउट करेंगे उतनी बड़ी बॉल सारे आटे में से। थोड़ा सा आप रिफाइंड ऑयल लगाएंगे हाथ पे और शेप देना स्टार्ट करेंगे। प्रेफर कीजिएगा कि ये क्रैक्स इसमें ना रहें, जितने क्रैक्स आपको ज़्यादा रहेंगे एजेस पे तो ये फ्राई करने के टाइम टूट सकता है। प्रेफर कीजिएगा कि इसमें क्रैक्स ना रहें ज़्यादा, थोड़े बहुत तो रह जाते हैं क्योंकि ये पूरा नीड नहीं हुआ होता है आटा, लेकिन प्रेफर कीजिएगा ज़्यादा ना रहें। ये देखिए हमने इस पेसल पे लगा दिया है क्लीन रैप। अब हम अच्छे से एक ये हॉलो डोम जैसा बनाएंगे। आपके पास जो भी अवेलेबल चीज़ हो घर पे जो आपको जिससे ऐसा डोम शेप का बन सकता है आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने आपको कुछ चीज़ें दिखाई हैं जो यूजुअली हर घर में होती हैं। ये देखिए इस तरीके से आप इसके एजेस की शेप जो है वो सुधारेंगे।
ये प्रेफर कीजिएगा पतला ना बने, अगर ये पतला बनेगा तो ये टूट सकता है फिर से तेल में। ज़्यादा मोटा भी नहीं बनाना है, लेकिन पतला तो बिल्कुल भी नहीं बनाइएगा। इस तरीके से फिर आप इसको काउंटर या वर्किंग सरफेस के साथ टैप करेंगे इस तरीके से, ताकि ये इसकी जो शेप है वो फ्लैट हो जाए बॉटम पे। और फिर से फिर आप हाथ से इसको शेप जो है एजेस की वो ठीक कर देंगे और थोड़ा डिप्रेशन होना चाहिए सेंटर में, इसको पूरा डोम जैसा बनना चाहिए ये। और इस तरीके से हम सारे बना देंगे। ये देख सकते हैं आप। अगर आप चाहते हैं बड़ा बनाना तो जो मैंने दिखाया था आपको छोटा, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, या कोई और चीज़ आपको घर पे आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। जिन बेकर से हमने रेसिपी ली है उनने बताया कि उनके पास मोल्ड्स होते हैं स्पेशली इसके लिए, तो वो मोल्ड से ही बनाते हैं। लेकिन पहले ज़माने में अगर मोल्ड्स नहीं होते थे तो वो हाथ से ही बनाते थे। ये उनका अपना आर्ट होता था एक, जिसको हम बहुत रिस्पेक्ट करते हैं because ये बहुत हार्ड वर्क का काम है। So every art needs to be respected. ये देख सकते हैं आप, थोड़ा इसको फ्लैट करिएगा और उसके बाद शेप दीजिएगा और प्रेफर कीजिएगा कि क्रैक ज़्यादा ना रहे। तो आपको इसको जैसा मैं बोल चुकी हूँ ना तो ज़्यादा पतला करना है और मोटा भी ज़्यादा नहीं रखना है। पतला होने से ये तेल में जाने के बाद टूट सकता है। फिर से हम इसको फ्लैट करेंगे यहाँ पे, ये देखिए, और इस तरीके से हम सारी शेप्स बनाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने बना लिए हैं ये सारे। अंदर से भी ये हॉलो होना चाहिए। तो अब जो तेल होगा आपका वो बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए, बॉइलिंग होना चाहिए, वरना ये टूट जाएंगे अगर आप ये ठंडे तेल में डाल देंगे। बहुत ज़्यादा गर्म तेल होना चाहिए। उसके बाद आप प्रेफर कीजिएगा किसी छानी पे पकड़ के इसको पहले डालना तेल में, जब तक ना ये शेप पकड़े। उसके बाद आप इसको छोड़ सकते हैं सीधे पैन में। ये देखिए हम रख रहे हैं इसको तकरीबन तीन से चार सेकंड तक, या जब तक कि थोड़ी सी शेप पकड़ेगा। उसके बाद इसको डायरेक्टली आप डाल दीजिए इस तेल में, तो कोई मसला नहीं है, ये टूटेगा नहीं। तो याद रखिए पहले आपका तेल जो है वो बॉइलिंग हॉट होना चाहिए। उसके बाद जब आपने ये basrakh डाल दिए तेल में, फिर आपको सिम पे बिल्कुल लो, जो लोवेस्ट है आपके गैस की बर्नर की फ्लेम, उस पर आपको इसको फ्राई करना है, कुक करना है। अगर आपने हाई फ्लेम पे उसके बाद भी कुक किया तो ये अंदर से कच्चा रह जाएगा, फिर कंप्लेन नहीं कीजिएगा कि ये कच्चा रह गया है। सिर्फ पहले आपको ये हाई फ्लेम पे रखना है जब तक ना आपके basrakh इसमें शेप पकड़ें, टूटे नहीं, खुल ना जाए, तब तक आपको इसको तेल को बॉइलिंग रखना है हाई फ्लेम पे गैस की। और जब ये शेप पकड़ने लगे, रिटेन करने लगे, उसके बाद आपको लो कर देना है। ये देखिए ये टूट नहीं गया, शेप ख़राब नहीं हुई, इसलिए कि हमने पहले इसको हाई पे रखा था गैस, ऑयल बर्निंग होना चाहिए, बर्निंग हॉट। उसके बाद सिम पे आपको इसको पकाना है, कुक करना है, फ्राई करना है, जब तक नहीं अच्छे से फ्राई हो जाए हर तरफ से।
यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे basrakh हमने फ्राई करके रख दिए हैं। यूजुअली जिसने हमने पूछा है उन्होंने बताया कि ये तीन चार दिन तक इनको ठंडा करने के लिए रखते हैं, फिर इसके ऊपर ये चाशनी चढ़ाते हैं जिसको ये लोग गिलाफ बोलते हैं। ये देखिए वाटर डाला है हमने और थोड़ा सा रोज़ एसेंस डाला है उसमें शुगर में जो हमने रखा है पैन पे। हमने तीन कप शुगर लिया है और उसमें ढाई cup, two and half cup हमने पानी डाल दिया है। अब इसको चाशनी बनानी है इसकी, और इस चाशनी की कोट जो ऊपर करते हैं इस basrakh के, उसको ये लोग अपनी ज़बान में गिलाफ लगाना बोलते हैं शुगर की Coating को। और इस गिलाफ को वो लोग कम से कम दो तीन दिन के बाद इसके ऊपर लगाते हैं। अगर गर्म लगाएंगे तो ये शुगर उस पर कोट नहीं हो जाएगा। इसलिए आप भी जब ये घर पे बनाएंगे, आप अगर सुबह बनाएंगे तो शाम तक तो बिल्कुल भी नहीं आपको ये कोट करना है। अगर आपने शाम को या दोपहर को बना लिया तो आपको नेक्स्ट डे कोट करना है। इसके ऊपर ये शुगर सिरप बिल्कुल भी ये वार्म भी नहीं होना चाहिए। अगर ये थोड़ा सा भी हल्का सा भी वार्म होगा तो उस पर शुगर की Coating नहीं होगी। फिर आप बोलेंगे क्रिस्टलाइजेशन क्यों नहीं हुई, शुगर की Coating क्यों नहीं हुई। वो इसीलिए नहीं होती है क्योंकि जो शुगर होता है वो तो इस पर तब कोट करेगा जब ये बिल्कुल ठंडा होगा। तो प्रेफरेबली बेकर जो है वो बना के रखते हैं ये सारे basrakh, और फिर एक दो दिन के बाद इसके ऊपर ये शुगर की Coating करते हैं या उनकी ज़बान में गिलाफ लगाते हैं इसके ऊपर। तो आप देख सकते हैं अब हम वेट कर रहे हैं जब तक ना ये शुगर सिरप वैसा हो जाए कंसिस्टेंसी का कि जब तक इस पर ये कोट करना हो जाए। हमें चाहिए कि जो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं रेशे जैसे बन रहे हैं, थ्रेड जैसे बन रहे हैं, ये स्टिकी होना चाहिए। ये देख सकते हैं आप, मैं दो उंगलियों के बीच में थोड़ा सा हल्का सा शुगर को रख रही हूँ, इसी शुगर को थोड़ा सा ठंडा करके, और वेट कर रही हूँ जब तक ना ये थ्रेड जैसे बन जाएंगे। एक से दो थ्रेड्स या एक से दो रेशे अगर उठ जाएंगे आपके दो फिंगर्स के बीच में तो उसका मतलब है जो ये शुगर सिरप है वो तैयार है। तब जाके हमें ये गिलाफ लगाना है इसके ऊपर। तब तक आपको इसको शुगर सिरप को और थिक बनाना है और गाढ़ा बनाना है। तो गैस पे ये अभी जब तक ये पूरा गाढ़ा हो जाएगा और इसके ऊपर कोट होने के लायक हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं फिर से टेस्ट कर रही हूँ कि क्या ये उतना गाढ़ा हो चुका है। पैन में देख के तो लगता है हो चुका है। सो हम चेक करेंगे कि इसमें ये थ्रेड जो है, रेशे जो है एक से दो बन रहे हैं और मोटे रह रहे हैं। ये देखिए आप, ये बिल्कुल एक से दो बन रहे हैं और मेरे हाथों के बीच में स्टिक कर रहे हैं। देखिए इसका मतलब है कि ये जो है तैयार है। अब हम गैस करेंगे बंद। गैस ओपन नहीं रखिएगा वरना ये क्रिस्टलाइजेशन सारी उसी टाइम पे हो जाएगी। गैस अब बंद कर देना है बिल्कुल। उसके बाद इसमें आप ये basrakh डाल देंगे और इसके ऊपर कोट कर देंगे इसी शुगर सिरप का या गिलाफ कर देंगे इनके ऊपर। ये देखिए आप, ये फिर निकाल के रख देंगे आप किसी ट्रे पे। सारे basrakh को इसी तरीके से आपको डिप करना है इनमें शुगर सिरप में, और गैस बंद करके ये सब कुछ करना है। अब घबराइएगा नहीं, अगर आपका शुगर क्रिस्टलाइजेशन क्रिस्टलाइजेशन हो भी जाए, शुगर की क्रिस्टलाइज हो भी जाए, तब भी आप इसको पानी डाल के फिर से ठीक कर सकते हैं। ये देखिए अब मैंने थोड़ा सा और शुगर सिरप डाल दिया है इसके ऊपर बस रख के, और फिर ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर आप चिपकाएंगे हाथ से।
आपको इसी तरीके से हर एक basrakh के ऊपर थोड़ा सा और शुगर सिरप डाल देना है, ये गिलाफ चढ़ाना है और फिर ऊपर से ड्राई फ्रूट्स रखने हैं। अगर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं रखना चाहते हैं तो प्लेन वाले भी होते हैं, तो उसमें सिर्फ आपको शुगर सिरप का गिलाफ चढ़ाना है, Coating चढ़ानी है। अदरवाइज़ आप ड्राई फ्रूट्स भी लगा सकते हैं जो कि ज़्यादा टेस्टी होता है, बेटर होता है। तो सेम वे में आप हर एक basrakh को करेंगे ऐसा। और आप देख सकते हैं पैन में ये देखिए क्रिस्टलाइजेशन हो चुकी है इनकी। तो इसी तरीके से आपको रखेंगे ठंडा होने के लिए और फिर बनाएंगे। और हमें रेसिपी अपनी फीडबैक सेंड कीजिएगा इस रेसिपी का कि आपने अगर बनाए हैं तो कैसा लगा आपको। पिक्चर की फीडबैक सेंड कीजिएगा हमारे instagram और Facebook पेज पे, और हमारे instagram और Facebook पे वेट कीजिएगा हमारे कश्मीरी वाले वर्जन का इसका।